आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में बेसिकली कह रहा है कि एक speeder हमारा मूव करता है with a constant velocity 15 metre per second in school zone. अब कह रहा है कि जब ये एक पुलिस कार को हमारा क्रॉस करता है, तब ये पुलिस कार हमारा स्टार्ट करता है from the rest to catch him. अब वो कह रहा है कि ये जो पुलिस कार है ये हमारा एक्सेलरेट करता है टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से, और जब तक ये हमारा ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड तक नहीं पहुंच जाता है इसकी स्पीड, तब तक ये एक्सेलरेट करता है। तो पूछा जा रहा है कि where and when does the speeder get caught, मतलब कब, कहाँ पे, कितनी दूरी पे मतलब, और कितने टाइम पे ये हमारा speeder पकड़ा जाएगा। तो अगर अब हम देखें तो मान लेते हैं कि इस पॉइंट से यहाँ से ये पुलिस कार ने स्टार्ट किया रेस्ट से टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से, और ये हमारा मूव कर रहा है किससे, 15 मीटर पर सेकेंड से। तो अगर अब हम देखें तो 20 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी इसको लेने में कितना टाइम लगा होगा, हम वो निकाल लेते हैं पहले। तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, यानी हम डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, वेलोसिटी को एक्सेलरेशन से डिवाइड करके हम अपना टाइम ले सकते, पता कर सकते हैं। तो अगर अब हम देखें, या फिर v is equal to U plus A T भी लगा सकते हैं, बात वही पड़ने वाली है। तो यहाँ से ट्वेंटी बाई टू आएगा, यानी t is equal to क्या आ जाएगा, टेन सेकेंड्स आ जाएंगे। टेन सेकेंड्स में क्या होगा, ये अपनी मैक्सिमम स्पीड पे पहुंच जाएगा। तो हम देखते हैं कि टेन सेकेंड्स में ये कितना डिस्टेंस चला होगा, इसकी स्पीड कांस्टेंट है तो यानी फिफ्टीन इंटू टेन कर सकते हैं, ये हमारा वन फिफ्टी मीटर चला होगा। तो देखते हैं कि उतनी देरी में ये जो हमारा पुलिस कार है ये कितना दूरी तक चला होगा। तो ये इसमें कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो हम लिख सकते हैं कि s is equal to U T plus half A T square होगा हमारा, plus half A T square. यहाँ पे t की वैल्यू हम टेन रखते हैं और u की वैल्यू तो जीरो हो जाएगी क्योंकि ये रेस्ट से स्टार्ट कर रहा था। तो s is equal to क्या हो जाएगा, one by two into ten, sorry into A, A की वैल्यू क्या थी, a की वैल्यू टू थी, टू इंटू टेन का स्क्वायर। तो ये हमारा कैंसिल हो गया, यहाँ से s क्या आया, हंड्रेड मीटर। तो अगर हम देखें तो ये जब अपने मैक्सिमम स्पीड पे पहुंचेगा तब भी ये इससे पीछे ही रहेगा। तो ये अब ये हमारा कितने के बराबर है, ये हमारा अगर हम फाइनल पोजीशन देखें, मतलब कि जब ये मैक्सिमम स्पीड पे पहुंच चुका होगा तो इनके बीच की डिस्टेंस कितनी हो गई होगी, फिफ्टी मीटर के बराबर, और इसकी स्पीड इस डायरेक्शन में कितने के बराबर है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, और इसकी स्पीड इस डायरेक्शन में कितनी है, 15 मीटर पर सेकेंड। तो अगर हम मान लें कि इसके बाद टी टाइम लगता है, टी टाइम में वो इसको कैच कर लेता है, तो अगर हम देखें तो ये कितना डिस्टेंस चलेगा, ये हमारा चलेगा ट्वेंटी इंटू टी के बराबर, और ये हमारा कितना चलेगा फिफ्टीन इंटू टी के बराबर, क्योंकि दोनों के वेलोसिटी कांस्टेंट है। और ये हमारा ऑलरेडी फिफ्टी मीटर अहेड था तो हम इसमें फिफ्टी ऐड कर देते हैं, ये दोनों आपस में बराबर होने चाहिए। तो यहाँ से फिफ्टीन को इधर ले जाएंगे तो five T is equal to कितना आ जाएगा हमारा fifty, T is equal to two क्या आ गया हमारा, टी इज इक्वल टू हमारा आ गया टेन सेकेंड्स। तो हमने देखा कि टेन सेकेंड इसको इस स्पीड तक पहुंचने में लग रहा था और टेन सेकेंड फर्दर लग रहे हैं कैच करने में, तो ट्वेंटी सेकेंड लग गया टोटल इसको कैच करने में speeder को। और डिस्टेंस अगर हम, हम देखना चाहें तो डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया होगा, टी इज इक्वल टू अगर टेन सेकेंड है तो हम यहाँ वैल्यू रख दें तो ट्वेंटी इंटू टेन कितना होगा, टू हंड्रेड हो जाएगा। तो टू हंड्रेड हमारा कहाँ से लगा, यहाँ से आगे की तरफ लगा। उतनी देर में अब जब ये इतना डिस्टेंस, उससे पहले कितना डिस्टेंस कवर किया था इस पुलिस कार ने, तो वो हंड्रेड मीटर हमने फाइंड किया था, तो फर्दर टू हंड्रेड और मीटर लगे उसको कैच करने में, तो हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड करेंगे तो टोटल थ्री हंड्रेड आ जाएगा। तो थ्री हंड्रेड मीटर लगेगा कैच करने में और ट्वेंटी सेकेंड्स लगेंगे। So that's our answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।